असी काल जी सारे है नूँ थोड़ा साथे यूट्यूब चैनल ते स्वागता जी अज जैसी एड़ी वीडियो पड़ा उन जा रहे हैं जिमें साथे कोड़ा हीफर काऊ है इसका अडर भी देख सकते हो आप और इसकी जो मतलब वेट वाइस भी सही है तकरीबन साथे पांच क भी सुव रही है जो हीफर होता है उसका बच्चा थोड़ा है भी होता है क्योंकि हम जो सीमें यूज करते हैं वह सी आरवी का करते हैं या एवीस का भी कर लेते हैं कई वार तो उसके बच्चे थोड़ा ज्यादा भारी होते हैं और आपको हम दिखाएंगे यह एक जर्मनी कि और मेंट इन्रमरी है इसे हम इसको गय को सुवाएंगे आपको दिख पेंगे पहले आपने जो प्रकोशन करनी है आप किसी भाई ने यह गाई को सुवाना है तो पहले इसको अच्छे में जबाइज नहीं कर लेना क्योंकि इसको कम से कम धेड़ दो गंटा हो गया बच्च सबसे पहले आपने गुंगना पानी ले लेना है और जो ये पीशे गंद मंद लगा हुआ है इससे एकदम से साफ कर लेना है इसको निकाल देना है तो कि कोई गंदगी अंदर मत ना जाए पूरे से साफ कर लेना है कर दो कि फिर आपने गलब्स ले लेना है कि गलब्स सेनिटाइज हो क्योंकि किसी भी तरह की गंदगी कोई अंदर में मत जाए आपने पहले चेक करना है कि बच्चा सही है और उसके बाद में आप ने इसके दूने प्यार लग निकालने की कोशिश करनी है यह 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 और इसको दो रसियां है यह कि इसको इससे बांद लेना है आपने कि अब आपने देखी लिए बांद लिया इन से यह भी पूरे सेनिटाइज की हुए रसियां है इसको देखो ऐसे इसके पीछे लग जाना इसमें और यह जो जर्मनी का है पहले इसका बच्चा जुरूर क्या करना आपने इस सही भी है र कि अ he हम लंगी है कि अभी है हम ऩार की अभ़ हम भी है यह वाल य sharp यह लिए औले पले पले खलेखेवा आपने अच्छे से साफ करना है और चिलाओ इसको अच्छे साफ करना है और चिलाओ इसको इसे पानी निकन रहा है अच्छे साफ करना है कि अच्छे साफ करना है कि आप देश सकते हो इसको ऐसे थोड़ा टाइम लटकाना है कि कोई बार पानी अंदर में चला जाता है तो यह पानी निकल जाएगा और इससे हमारा यह प्रकिर्या समाब्त हो गई और अभी गाए को खोल रहे हैं जो आपने जब गाए को सवाना है ना तो इसका साफ पाई का पूरा जहार रखना है यह जो हमारी हमारी है यह गलैक्सी की है और इसने मिल्स का फीमेल काफ दिया है कि जिसका बेड कम से कम 30-35 किल होगा तकरीवन हम जो प्रकिर्या करके हैं और यह अभी गाए को अभी एक जैल देंगे वह भी मैं आपको दिखाता हूं सबसे पहले बच्चा निकालने से पहले उसको एक जैल दी जाती है जिसको केल्शियम होता है क्योंकि जो हम ट्रांजिशियन पीरियड में इनका कैल्शियम थोड़ा कम कर देते हैं इससे जो कैल्शियम इनका सब्सक्राइब बहुत ही थोड़ी देनी है जो इसके जीप पर वस पड़े और अपने आप अंदर लेके जाए कोई भी चीज धक्के से देनी यह कालब्प जल है कार्डिल कंपनी की जो हम इसको रेगुलरी देते हैं सब्सक्राइब बहुत है इससे इसका जो कैल्शियम है यह पूरा हो जाता है और पुछ इस होता है आधे गंड़े के भीच मीच में घूद पिलाना होता है कि आपने जब गाई को जैल दे दी उसके बाद में आपने तुरंत बाद बच्छी पर आजाना है जो आपको फीमेल काफ हाया है इसको ऐसे लिटा लेना है जो इसका हम नाडवा बोलते हैं यह चीच जिस पूड जाता इसको पहले भीटा डिन से दो ले ना है और इसको भी जो थागा उता है इसको भी ढोलेना है और इसको नाडवे को एक इंच छोड़ के कसके बांदेना है बांदेना है इससे कोई भी मतलब इसमें एंटर नहीं होगा कि टानू को गारा और जो धागा और थोड़ा नाड़ूगा काड़ दिना है और इसको बीटादीन लगा देंगे भेर को इसको अभी निकालेंगे हम इसका दूद और इसको दूद पिलाएंगे कि जब इसका नाड़ूए की प्रकिरिया पूरी हो गई तब ऐसे हमारे तिंज्रे बनाए हुए है क्योंकि इनको कोई कववा वगएरा इसके पैरों में चूचना वारे जहां उसकी आख मेना मारे को की छोटा बच्चा है और इसमें देखों हमने तूडी का जो तूडी होता है कनक का घूसा होता है उसको हमने डाल के नीचे तो इसमें यह बच्चे डाल देंगे और यहां पर ही इसको इसकी मा का कलस्ट्रॉल होता है जो वह तीन दिन तक यह बलाएंगे और उसके बाद में मिल्क रपलेसर शुरू करेंगे इसका अभी नेक्स्ट वीडियो हम मिल् और यह जो दूद होता है बॉली बोलते हैं हम इसको यह हम तीन दिन तक इसको पिलाते हैं मतलब शेटाइम और उसके बाद में जो रपलेसर से मिक्स करकर के इसको छोड़के सीधा मिल्क रपलेसर पर चले जाते हैं और उससे बड़ी अच्छी ग्रोथ हाती है इन जानवर की और अभी तो थोड़ा ठंडी पढ़ने लग गया है तो थोड़ा इसको बंद करना पड़ेगा क्योंकि जो बच्चे की ग्रोथ है वो ठंडी की वज़ा से थोड़ा कम जाता है और यह आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करिए और हमारे चैनल को